बंदे मात्रव टू आलाफ यू आपका हमारे चैनल इंग्लिस इस्टटी आरण में स्वागत है हमारा चल रहा है the same word used as different parts of speech का part 5 ये चार part हम पढ़ा दिये हैं तो आप हमारे description में जा करके उन parts को पढ़ लीजी इनमें ऐसे words के बारे में बता रही हूं जो अपने function और work के according parts आप speech में अलग अलग रूप में कारे करते हैं और अलग अलग विवस्था देते हैं और उनका अलग नाम हो जाता है इस चीजों में चल रही है आपके एक्जाम के लिए बहुत important है इसलिए आप चैनल को share करें और खुद भी पढ़ने का प्रयास करें शेयर करते रहें यदि subscribe ना कियो हो तो कर लीजिए यह सब कहने से पहले मैं आपको एक चीज बताती हूं कि आपके लिए education का कितना बड़ा महत्तो है तो education का importance आपके जीवर में किस प्रकार से एक छोटे से quotation में आप चानते भी होगी quotation आपको remind करा रहे हूं education is the passport of the future इसको सुधारने के लिए इसको कयारी करने के लिए हम इस पर आज से ही इसकी त्यारी preparation करना शुरू कर दें कभी हम आगे बढ़ेंगे हाथ पर हाथ रख कर बैठने से कोई काम नहीं होता इसलिए हमें हमेशा कुछ नुपुष सीखने का प्रयास करना चाहिए तो इनी शब्दों के साथ हम चलते हैं आगे देखिए शब्द है आपका age एज यानी सभी आप जानते हैं वस्था होती है उमर होती है लेकिन कहां पर कैसे इसका यूज किया जाता है संटन्स देखिए इसकी मृत्तों 75 वर्स के उमर में हुई यहां पर एज जो है आपको दिखा रहा है अवस्था उमर को दिखा रहा है अवस्था और उमर को दिखा रहा है तो नाउन का डेफिनेशन यदि आप जानते हैं तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि इसका सेंस हमें नाउन की और इंडिकेट कर रहा है इसलिए इस सेंटेंस में एज अवस्था का काम कर रहा है और पार्ट सापि स्पीच का पार्ट नाउन के रूप में आया है या नावन का काम करें। सिकेंड है। रीफ एज्ट दिस मैन। यानि कि तुख ने इस आदमी को बूढ़ा कर दिया। यानि कि यहां पर यह जो एज्ट क्या दिखा रहा है। और वव का जानते हैं कि क्रिया क्या होती है कार को करना या होना पाया जाता है। तो यहां पर यह बुढ़ा हो जाना यहां पर एजड जो है तो वो का काम कर रहा है। तो इस तरह से आप एजड के तोनों पार्ट को समझ गए होंगे कि एक सेंटेंस नाउन का कार्य कर रहा है और एक वब कार्ण मैं वहीं सर्च करके लाए रही हूँ जो आपके एक्जाम में आते हैं आपको इस तरह से और भी यदि मिलते जाएं तो पढ़ने का प्रयास करते रहें नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है एर एर यानि हवा सभी जानते हैं जो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है तो जीने के लिए हवा हर एक हमारे अट्मास्फियर को ही क्लियर करने के लिए क्लीन करने के लिए हवा की अवश्यक्ता है जड़, चेतन, जीव, सब को, पनुष्य के लिए, पसुओं के लिए, पेड़ पॉधों के लिए, सब के लिए हवा वश्यक, अब इनका प्रयोग देख लेते हैं, किसका अर्थ हो रहा है, पहले देख लेते हैं, किसका अर्थ क्या हो रहा है, कि उसके हवा जो है, तो उसके पास, हवा है, यहां से लेना देन आपका हवा देखेंगे आप, अब हाऒ हाव भी इसका अर्थ होता है, बर यहां पे हवा लिया गया है तो यहां पर आप देखेंगे हवा एर जो काम कर रहा है हो नाउन का काम कर रहा है नाउन को दर्शा रहा है कि यहां पे यह नाउन का कार नेक्स्ट है कि एर्स हिस क्लॉट्स ही एर्स हिस क्लॉट्स हावा पी सुखाना अब यहां पे यह कौन सा कारे कर रहा है प्रिया का कारे कर रहा है कुछ करने का कारे कर रहा है कुछ होने का कारे कर रहा है यहां इस सेंटेंस में यही एर क्या बन कि आपका हिंदी में अर्थ हुआ हावा में थुखाना कि सीफेयर और यह जाना का सबना कोई कारी कर रहा है तो यहां पे क्या हो गया यह यह पर यह पर गया वह तो एर का भी दो सेंटेंस आपको समझ में आ गया होगा अगे आगे के लिए है हमारा और और म्यानी होता है भुजा यह बुजाय हमारी यहां ठियार अस्तरशष्टर भी होता है तो यहां पर सेंटेंस देखेंगे वाह अपने हाथों में बच्चा लिये हुए है लेकिन बच्चाओं से लेना देना यहाँ पे गोद से है तो एक बच्चे को हाथ में लिये हुए है हाथ में लिये हुए है यहाँ लेते हैं तो यह सिंस के लिए अब यह हमारा बॉड़ी पार्ट को यहां पर यह आम्स को दिखारा इसलिए यह क्या हो गया नाउन का कार्व्य कर रहा है नेक्स्ट, many hunters are armed with guns, कई शिकारी हथियारों से सुसज्जित हैं, तो यहां पे armed, सुसज्जित, यानि कि जैसे राम भंगवान धनुषया तीर लिये होते हैं, तो भंगवान राम की सोभा चली, सुसज्जित धनुषवाणों से, ऐसे बताया जाता है, तिसी प्रकार से many hunters, hunters य कारी है, are armed with guns, यानि बंदूकों से सज्जित हैं, अस्त्र सस्ट्र से सज्जित हैं, तो यहां पे सज्जित हैं, तो यानि कि अस्त्र सज्जित कर रहे हैं, अपने आपको उसी से सजा रहे हैं, तो यहां पे उनका अस्त्र किस का कारी कर रहा है, वोव का कारी कर रहा है, इस अपने function के according इनका use जो है इनका use जो है तो कहीं noun तो कहीं वर्व के रूब में किया जाता है पार्ट सब्स्पीच बहुत important चीज तो पढ़ना बार बार पढ़ना जितने ही पढ़ेंगे आपको कुछ ना कुछ नया मिलता जाएगा कहीं भी किसी प्रकार की confusion नहीं होगी अब चलते हैं आगे आगे आया about अबाउट तो जानते हैं आप preposition का कारे करता है मिलनी लेकिन यहां पर अब sentence देखेंगे अबाउट का हिंदी अर्थ हो रहा लगभग प्राया सभी जानते हैं एडवब है यह एडवब का कारे करता है और preposition भी है तो he wondered about aimlessly he wondered about about aimlessly यानि कि वह प्राया वह प्राया बे बज़ा घटकता रहा तो अब वह एडवब क्या काम करता है एडवब क्रिया विशेशन होता है जो एडवब एड़क्टिव नाउन और स्वेम प्रिया की विशेशन बतलाता है स्वेम की विशेशन बतलाता है तो यहां पर aimlessly यह एडवब हुआ ही इसके पहले लग करके इसके पहले लग करके यह प्राया का सिंस दे रहा है यह सिंस जो दे रहा है यानि कि किसी कार के कार को कैसा का रहा है उसके सेंस को बता रहा है इस यहां पर यह अबाउट जो है तो एडवर्ब का काम करता है नेक्स है यहां यानि कि उसके बारे में कुछ सुखद है उसके बारे में इसके बारे में कुछ सुखद है तो अब यहां जो सिंस दे रहा है तो ऐसी कोई न्यूज आई होगी उसके पास से कोई न्यूज आई होगी आसपास का दे रहा है यानि कि कोई समचार ऐसा आया होगा की सुखद है तो इसका जो सिंस आ रहा है त्यानि कि उसके बारे में तो नाउन को कि क्या कर रहा है इसके संबंध को संबंध को बता रहा है प्लीजिंग का संबंध किसी प्रोनाउन से बता रहा है तो यहां पर डिखी रहा है कि यहां पर प्री पोजीशन का काम कर रहा है तो इस तरह से हम आपको बताएं is, air, are और about तीन के बारे, चार के बारे में हमने आपका explain करके बताया और इसी तरह से हमने बताया कि a to j ऐसे वर्ड से हैं जो a से start हो करके j तक जितने भी वर्ड मिलेंगे हम आपके सामने लाते रहेंगे तो अभी तो a से हमें जितने मिले हैं एका ही five part complete हुआ है इसी प्रकार से सभी हम letters के साथ इतने वर्ड मिलेंगे आपके सामने लेते आएंगे और आप पहचानते रहेंगे समझते रहेंगे और पढ़ते रहेंगे तो आप जैसे पढ़ते जाएंगे आपका mindy broad होता जाएगा और parts of speech बिल्कुल आपको confirm हो जाएगा कि किस words का कहां पर कैसे यूज जाता है और इसी तरह से बने रहें for watching this video thanks thanks a lot